Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Smoothening, केराटिन एंड रिबॉन्डिंग से रिलेटेड आने वाली Problems के बारे में डिस्कस करूंगी। अगर आपने Smoothening करवाई है और Smoothening के बाद आपको ये सभी Problems आ रही हैं तो आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे। आज की वीडियो में Problems के साथ साथ मैं आपको सोल्यूशन भी बताऊँगी, तो गाइस वीडियो ज़रूर देखें। Guys, Smoothening, rebonding and keratin देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर हो जाते हैं, बिल्कुल सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं, बालों में बड़ी अच्छी शाइन आ जाती है। बट ऐसा कुछ ही दिनों के लिए रहता है, कुछ दिनों बाद ही हमें हेयर फॉल होने लग जाता है, हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, बाल बहुत ज़्यादा थिन हो जाते हैं। तो गाइज़ मैंने भी Smoothening करवाई है, मुझे Smoothening करवाए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है, तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जब मैंने Smoothening करवाई थी तो उसके कुछ दिन बाद ही मुझे काफ़ी ज़्यादा Problems आने लग गई हेयर से रिलेटेड। मेरे बाल बहुत ज़्यादा थिन हो गए थे, इतने पतले मेरे बाल हो गए थे, मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहने लग गए, बालों में टैंगल्स बहुत ज़्यादा पड़ते थे, बाल रफ होने लग गए थे, स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम होने लगी, दो मुँहे बाल हो गए, बालों में बेंड पड़ गया था। तो आप बिल्कुल क्लोज से देख सकते हैं कि इस तरह से स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हमें Smoothening, केराटिन एंड रिबॉन्डिंग के बाद आ जाती है। बाल दो मुँहे हो जाते हैं, बाल बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं, बालों में शाइन ख़त्म हो जाती है, आप ब्रेड नहीं बना सकते, आप पॉनीटेल नहीं कर सकते, रबर बैंड का यूज़ नहीं कर सकते। तो गाइज़ इन सभी चीज़ों के सॉल्यूशन भी है, आप अपने बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी रख सकते हैं। आफ्टर Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन के बाद भी आप अपने बालों को बहुत सुंदर रख सकते हैं। अगर आपके बालों में शाइन ख़त्म होगी, आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, तो इसका सोल्यूशन भी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप क्या कर सकते हैं। ऑयलिंग आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, कब करनी चाहिए, ये भी हम डिस्कस करेंगे। गाइस, Smoothening, रिबॉन्डिंग और केराटिन करवाने के बाद जो सबसे ज़्यादा मेन प्रॉब्लम आती है वो है हेयर फॉल की। Smoothening करवाने के कुछ दिन बाद तो बाल इतने ज़्यादा सुंदर लगते हैं, कुछ दिनों के लिए बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं, बालों में शाइन बड़ी अच्छी रहती है, बहुत ज़्यादा सिल्की सॉफ्ट शाइनी बाल रहते हैं, बालों में टैंगल्स नहीं पड़ते हैं, बहुत ही मैनेजेबल से बाल रहते हैं। बट कुछ दिन बाद ही हमें इतना ज़्यादा हेयर फॉल होने लग जाता है, बाल बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं, रफ हो जाते हैं। जब भी हम कॉम्बिंग करते हैं तो इतने ज़्यादा हमारे बाल निकलते हैं, हेयर वॉश करते टाइम बाल निकलते हैं कि हम परेशान हो जाते हैं कि इतना हेयर फॉल क्यों हो रहा है। जब मैंने Smoothening करवाई थी तो मेरे भी कुछ दिन के लिए बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते थे, बट कुछ दिन बाद ही हमें इतना ज़्यादा हेयर फॉल होने लग गया, मुझे इतना ज़्यादा हेयर फॉल होने लग गया कि जब भी मैं कॉम्बिंग करती थी तो मेरी कॉम पूरी बालों से भर जाती थी। मैं उसे देखकर परेशान होगी कि इतना ज़्यादा अगर हेयर फॉल होने लग गया तो बाल तो मेरे बिल्कुल छोटे से ही रह जाएंगे। तो गाइज़ अगर आपके साथ भी ये सभी Problems हो रही हैं तो इन सभी का सोल्यूशन भी आज की वीडियो में है।
गाइज़ अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है, आपको ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है और आपने फिर भी रिबॉन्डिंग Smoothening करवा ली है तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि आपको मेहंदी का यूज़ कितने दिनों बाद करना है, कौन सा कलर यूज़ करना है, या फिर मैं तो आपको यही कहूँगी कि अगर आपको वाइट हेयर या या ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो आपको Smoothening करवानी ही नहीं चाहिए, क्योंकि इससे आपके बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो जाएंगे, आपके वाइट हेयर की प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि हफ्ते बाद, पंद्रह दिन बाद तो आपको बालों को कलर करना ही, कलर करने से आपके बाल और भी ज़्यादा वीक हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे। गाइस Smoothening करवाने के कुछ दिन बाद ही हेयर वॉश करते टाइम इतने ज़्यादा बाल झड़ते हैं, लंबे लंबे इतने बाल निकलते हैं। आप देख सकते हैं मैं जब भी हेयर वॉश करती हूँ ना, मेरे इस तरह से बाल निकलने लगे। पहले कभी भी मेरे ऐसे बाल नहीं निकलते थे। इसका भी सोल्यूशन आज की वीडियो में है कि अगर आपको इस तरह से हेयर फॉल हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। गाइस सबसे पहला सोल्यूशन है कि आपको सीरम का यूज़ करना है। जो भी सीरम आपको अच्छा लगता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। सीरम का यूज़ कुछ इस तरह से करना है। सबसे पहले इसको आपको हाथों पर लेना है, इसे रब करना है, फिर आपको इसे लेंथ पर लगाना है। वेट हेयर पर आपको लगाना है, लेंथ पर स्टार्ट करना है लगाना। फिर जितनी भी अमाउंट आपके हाथों में बच जाती है उसे आपको स्कैल्प पर लगाना है। कुछ देर के लिए आपको इस तरह से सीरम का यूज़ करना है। इसके इससे लगाने से ना आपके बालों में शाइन भी मेंटेन रहेगी, आपके बाल ड्राई नहीं होंगे, रफ नहीं होंगे, बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो हेयर फॉल बहुत ज़्यादा कम होगा। तो गाइस सबसे पहला सोल्यूशन है कि आपको सीरम का यूज़ करना है, वेट हेयर पर सीरम का यूज़ करना है। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव ये वाला सोल्यूशन है। तो गाइस जो सेकंड सोल्यूशन है वो ये है कि आपको शैम्पू का यूज़ कुछ इस तरह से करना है। पानी लेना है, उसमें आपको शैम्पू को मिक्स करना है। इससे जो भी शैम्पू के थोड़े बहुत केमिकल होंगे वो आपके बालों पर बिल्कुल भी असर नहीं करेंगे। शैम्पू को लेकर पानी में मिक्स कर लीजिए, फिर आपको इसे पूरे बालों पर लगाना है, अच्छी तरह से मसाज करनी है। इससे शैम्पू बहुत अच्छा लेदर भी करेगा और शैम्पू के जो भी केमिकल हैं वो आपके बालों पर कोई भी किसी भी तरह का असर नहीं करेंगे। इस तरह से शैम्पू करने से आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो गाइस सेकंड सोल्यूशन है कि आपको शैम्पू का यूज़ कुछ इस तरह से करना है। थर्ड सोल्यूशन है कि आपको पैक का यूज़ करना है। आप आंवला, रीठा, शिकाकाई पैक का यूज़ कर सकते हैं। इन ती, इन तीनों चीज़ों को आपको दही में मिक्स करके यूज़ करना है। आप सिंपल दही अपने बालों पर लगा सकते हैं। इस पैक से आपके बाल ड्राई भी नहीं होंगे, रफ़ भी नहीं होंगे, डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं होगी, इचिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, स्कैल्प इन्फेक्शन नहीं होगा, हेयर फॉल नहीं होगा। इन सभी चीज़ों से आप बच सकते हैं। पंद्रह दिनों में आपको एक बार ये वाला पैक यूज़ करना है। अगर आपने Smoothening, rebonding, keratin करवाई है तब भी आप ये वाला पैक यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव पैक है। आप चाहे तो सिर्फ अकेला दही भी अपने बालों पर लगा सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको रिज़ल्ट देंगे।
थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे स्कैल्प पर लगा रहने देना है। पंद्रह दिनों में एक बार आपको इस इस पैक का यूज़ करना है। इसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। इस तरह से पैक का अगर आप यूज़ करेंगे ना तो आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। आपका हेयर फॉल कम होगा, आपकी डेंड्रफ की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी, आपके बाल थिन नहीं रहेंगे, आपके बाल स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनेंगे। अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग आपको पैक बनाना है, दही में मिक्स करके आपको ये वाला पैक बनाना है। ये वाला पाउडर जो है वो आप इजीली पंसारी की शॉप से बाई कर सकते हैं। गाइस जो फोर्थ सोल्यूशन है है कि सीरम का यूज़ आपको जब आपके पूरे बाल सूख जाते हैं, बिल्कुल बाल आपके ड्राई हो जाते हैं, फिर आपको एक बार सीरम का यूज़ करना है सूखे बालों पर। इससे आपके बालों में टैंगल्स नहीं पड़ेंगे। सीरम का यूज़ करने के बाद आपको बालों पर अच्छी तरह से कॉम्बिंग करनी है। सीरम के यूज़ से आपके बालों में बिल्कुल भी टैंगल्स नहीं पड़ेंगे, जो भी थोड़े बहुत टैंगल्स है वो ईजिली रिमूव हो जाएंगे। ये सारे ही सोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इससे आपके ना तो हेयर फॉल होगा, ना ही आपके बाल थिन होंगे, ना ही आपके बाल ड्राई होंगे और बालों में शाइन भी मेंटेन रहेगी। तो आप देख सकते हैं कि सीरम का यूज़ मैंने किस तरह से किया है। गाइस Smoothening, rebonding और केराटिन करवाने के बाद आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ करना है। आप बायोलाज के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं या फिर लॉरियल एक्सटेंसो केयर के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। ये सभी प्रोफेशनल प्रोडक्ट है, इससे हमारे बाल डैमेज नहीं होंगे, हमारे बाल काफ़ी टाइम तक स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट रहेंगे। मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए। आप चाहे तो मिस केयर के मास्क का भी यूज़ कर सकते हैं, बायोलाज या फिर और भी किसी अच्छी कंपनी के मास्क का ज़रूर यूज़ कीजिए। मास्क के यूज़ से आपके बाल बिल्कुल भी ड्राई नहीं होंगे, रफ नहीं होंगे, बालों में शाइन भी रहेगी। तो आप कोई भी अच्छा वाला मास्क ज़रूर ट्राई कीजिए और पंद्रह दिनों में एक बार आपको मास्क ज़रूर अप्लाई करना है। गाइज़ अगर आपने Smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है और आप ये सोचते हैं कि आपको अपने बालों पर ऑयलिंग नहीं करनी, तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है, ऑयलिंग को कभी भी स्किप नहीं करना है। कॉटन से आप अपने बालों पर ऑयलिंग कर सकते हैं। कॉटन को ऑयल में डिप करके अच्छी तरह से स्कैल्प पर ऑयल लगाना है, लेंथ पर ऑयल लगाना है, हल्के हाथों से मसाज करनी है। ऑयलिंग को कभी भी स्किप मत कीजिए। ऑयलिंग से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहे रहेंगे। अगर हम ऑयलिंग करना छोड़ देंगे तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाएंगे। अगर हम अपने बालों को अच्छी डाइट नहीं देंगे तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे और डाइट ऑयलिंग से मिलेगी। आप कोई भी अच्छा वाला ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ। तो इस तरह से कॉटन की हेल्प से आपको सारे बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग से आपके बाल काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनेंगे, घने बनेंगे, Smoothening वाला इफ़ेक्ट काफ़ी टाइम तक आपके बालों में रहेगा। आपके बाल काफ़ी टाइम तक लॉन्ग, सिल्की एंड सॉफ्ट रहेंगे।
तो गाइज़ अगर आपने Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है और आपके साथ ये सभी Problems आपको फेस करनी पड़ रही हैं तो आज की वीडियो में मैंने आपको इन सभी के सोल्यूशन भी बताए हैं। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो गाइज़ वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.